Ankhe marhaba बातें मरहबा मर्तबा दीवाना हुआ।
अस्सलाम वालेकुम। स्टार्ट में आप देख चुके हैं और इस वक्त देख रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप इस तरह की वीडियो कैसे क्रिएट कर सकते हैं। टिकटॉक के ऊपर बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहे हैं, आप जो है उनको फॉलो करते हैं, लेकिन आप उन ट्रेंड को भी फॉलो करें और ख़ुद से अपने ट्रेंड भी मेक करें। तो हम जो है आपके लिए न्यू न्यू ट्रेंड के एडिटिंग लेकर आया करेंगे, न्यू न्यू जो है sound के ऊपर हम वीडियोस क्रिएट करके आपको दिया करेंगे और आप अपने ट्रेंड खुद क्रिएट कर सकते हैं टिकटॉक के ऊपर। तो आप जो है अभी इस वीडियो को जैसा कि इस वक्त स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को हम capcut app के ऊपर बनाएंगे। capcut आपको प्ले स्टोर पर इजीली मिल जाएगी, आपने capcut को ओपन कर लेना है। उसके बाद जो है ना हम जब capcut ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ वीडियोस का लिंक मिल जाएगा जिन्हें आपने डाउनलोड कर लेना है। इसके अलावा जो sound हम यूज़ करने वाले हैं उसका लिंक भी मिल जाएगा, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो भी आपने डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद कैसे एडिट करना है वो अब हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम न्यू प्रोजेक्ट में आएंगे। न्यू प्रोजेक्ट में आने के बाद हमने जो है ना जो वीडियोस डाउनलोड करनी है गर्ल वाली, उन चार वीडियोस को हमने यहाँ से कर लेना है सिलेक्ट। तो हम यहाँ पे इन चार वीडियोस को सिलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे करेंगे ऐड। ऐड करने के बाद जो है ना अब ये हमारे पास कुछ इस तरीके से आ चुकी हैं वीडियोस, ठीक है। अब यहाँ पे हमने सबसे पहले sound को ऐड कर लेना है। तो ये ऐड ऑडियो है, ऐड ऑडियो में आना है, एक्सट्रैक्टेड में आना है और sound वाली वीडियो को भी यहाँ से सिलेक्ट करना है और कर देना है इंपोर्ट sound ओनली। तो इस तरीके से हमारा sound भी यहाँ पे ऐड हो जाएगा। अब हमने जो है ये जो गर्ल वाली वीडियोज़ हैं इनके दरमियान में अपनी फ़ोटो को ऐड करना है, ठीक है, दो वीडियोज़ के दरमियान। तो ये जो आपको वाइट लाइन कर्सर नज़र आ रहा है, रेड एरो का निशान है, यहाँ पे आप अपनी ये वाइट लाइन कर्सर ले आएंगे एक वाइट डब्बे के ऊपर बिल्कुल, ठीक है। उसके बाद ये प्लस वाला आपको आइकॉन नज़र आ रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद फ़ोटो के ऑप्शन में आएंगे, यहाँ से डाउनलोड के ऑप्शन को सिलेक्ट करके आपने जो है अपने मोबाइल की गैलरी के फोल्डर्स में आ जाएंगे। उसके बाद जो भी फ़ोटो सिलेक्ट करना चाहते हैं एक फ़ोटो को कर लेंगे सिलेक्ट। तो हम एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेते हैं। फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद ऐड करेंगे तो ये हमारा फ़ोटो इस तरीके से ऐड हो जाएगा। इसी तरीके से हमने अपना दूसरा फ़ोटो ऐड करना है तो फिर हम दूसरी जो दो वीडियोज़ होंगी, ठीक है, फ़ोटो डालने के बाद एक वीडियो को छोड़ के फिर हम जो है ना नेक्स्ट दो वीडियोज़ के दरमियान में अपने फ़ोटो को ले आएंगे। तो ये वाइट कर्सर ऐसे दरमियान में ले आएंगे, ठीक है, इस वाइट डब्बे के ऊपर। उसके बाद फिर यही प्लस वाले आइकान में आएंगे और यहाँ से दूसरा फ़ोटो सेलेक्ट करके ले आएंगे। तो हम दूसरा फ़ोटो सेलेक्ट करके ले आते हैं। तो दूसरा फ़ोटो हमने सेलेक्ट किया और उसे भी कर लिया है ऐड। इसी तरीके से फिर हम एक वीडियो को छोड़ के जो हमारी लास्ट वीडियो है उससे पहले, ठीक है, इस वाइट कर्सर को ले आएंगे और एक और फ़ोटो ऐड करने के लिए यही प्लस वाले आइकान में आएंगे और यहाँ से फ़ोटो को सिलेक्ट करके कर लेंगे ऐड। तो हमने अपने तीन फ़ोटोज़ को ऐड कर लिया है। अब लास्ट में आपको capcut का वाटर मार्क नज़र आ रहा है, ठीक है। तो आप एंडिंग के ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से कर देंगे डिलीट। तो ये हमारे पास डिलीट हो चुका है। अब हमने पहले पहले फ़ोटो को सिलेक्ट करना है। इस फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद आपने जो है फिंगर के साथ इसका इस तरीके से अपनी स्क्रीन के ऊपर कर लेना है एडजस्ट। अपने फ़ोटोज़ को एडजस्ट करने के बाद अब जो है हमने अपने फ़ोटोज़ को ड्यूरेशन देनी है। ड्यूरेशन जो है बहुत इंपॉर्टेंट होती है हमारी sound के लिए। तो हम पहली फ़ोटो को सिलेक्ट करेंगे और पहली फ़ोटो की जो ड्यूरेशन हमने सेट करनी है वो सेट करनी है 1.3 सेकेंड। याद रखिएगा आपने पहली फ़ोटो की ड्यूरेशन जो रखनी है 1.3 सेकेंड रखनी है। उसके बाद दूसरा फ़ोटो अपना सिलेक्ट करना है और उसकी ड्यूरेशन आपने कर लेनी है 1.2 सेकेंड। उसके बाद आपने लास्ट फ़ोटो को सिलेक्ट करना है और उसकी ड्यूरेशन भी आपने 1.2 सेकेंड रख लेनी है, ठीक है। आपने अपनी ड्यूरेशन सेट करनी है। याद रखिएगा पहली फ़ोटो की ड्यूरेशन 1.3 सेकेंड, उसके बाद जो दो फोटोज़ हैं उनकी ड्यूरेशन हमने 1.2 सेकेंड रखनी है। अब हमने इसमें देनी है एनिमेशन। तो आपने पहले फ़ोटो को सिलेक्ट करना है, एनिमेशन के ऑप्शन में आना है, उसके बाद ये कम्बो का ऑप्शन है, कम्बो के ऑप्शन में आना है। कम्बो के ऑप्शन में आने के बाद इन ऑप्शन में आप आगे आ जाएंगे। वैसे यहाँ पे आप और भी बहुत सारे एनिमेशन हैं जो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए जो हमने देखा है जो बेस्ट रह जाता है, अक्सर यूज़ भी हो रहा है, तो वो है पैन राइट वाला, ठीक है। तो ये ट्रेन वन टू थ्री के आगे जो ना आपको नज़र आएगा लेफ्ट जूम के साथ है, बिल्कुल पैन राइट, ठीक है। तो आप इसको करेंगे सिलेक्ट, अपने पहले फ़ोटो के ऊपर पैन राइट वाला जो एनिमेशन है लगा लेंगे। फिर नेक्स्ट फ़ोटो पे आएंगे और उस पर भी हमने यही वाला एनिमेशन देना है, पैन राइट वाला। तो हम इसके ऊपर भी वही एनिमेशन दे देते हैं, पैन राइट वाला एनिमेशन, ठीक है। और लास्ट फोटो पे आएंगे और लास्ट फोटो पे भी जो हमने एनिमेशन देना है वो भी यही है, पैन राइट वाला एनिमेशन। उसके बाद जो है हमने यहाँ पे कर देना है ओके। ओके करने के बाद हम वीडियो चला कर देखते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारी वीडियो लगेगी, जैसे कि आपको इस वक्त स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। बाकी हमने इसे सेव करना होता है तो ऊपर ये ऑप्शन है जहाँ पे आपको रेड एरो का निशान नजर आ रहा है, यहाँ पे आप क्लिक करके अपनी वीडियो को कर लेंगे सेव। Thanks for watching.